बहुत शानदार एक स्ट्रेटेजी मैं आपके लिए लेके आया हूँ जो मार्केट में आपको बिना किसी डर से बहुत आसानी से बहुत कम समय में आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट आपको मिल जाता है। देखिए, हम Option Trading में आते क्यों हैं? हम Option Trading में इसलिए आते कि हम यहाँ पे दो पैसा बना सके, लेकिन ज़्यादातर लोग यहाँ पे नुकसान करते हैं। उस नुकसान करने के पीछे के सबसे बड़ा चक्कर क्या होता है कि हमें रोज रोज हमें प्रॉफिट करना है ही, या मैं यूँ कहूँ कि रोज मुझे पैसे को डबल करना है, ये सोच आपको पीछे ले जाता है। इसीलिए आज मैं आपके लिए एक ऐसी स्ट्रेटेजी लेके आया हूँ जो आपको एक फिक्स्ड अमाउंट आपको दे देगा। हाँ, मैं ये, ये बिल्कुल नहीं कहूँगा आपको ये रातों रात करोड़पति बना देगा, पर हाँ, इसको अगर फॉलो करते रहे समय के साथ साथ आप धनवान बनेंगे जरूर। इस स्ट्रेटेजी की अगर मैं रेशियो की बात करूं तो ये लगभग आपको 10 दिन में 8 दिन तो आपको प्रॉफिट दे ही देगा। 10 दिन में आपको ये 8 दिन प्रॉफिट दे ही देगा, बशर्ते आप इसको किस तरीके से हैंडल करते हैं। देखिए, ऐसे कई सारे स्ट्रेटेजीज हैं, लेकिन हम क्यों नहीं उसको अपनाते हैं? क्योंकि हमें शुरुआत से ही प्रॉफिट देखना है। आइए मैं सीधे स्ट्रेटजी पे आपको लेके चलता हूँ। क्या करना है, किस तरीके से करना है, एक बार उसको जान लेते हैं। हमारा जो टाइम फ्रेम होगा वो होगा हमारा 1 मिनट का, इससे अधिक मत रखिएगा। तो इसको आप स्कैल्पिंग के रूप में भी आप इसको देख सकते हैं, आप इसको जैसे चाहे उसको आप देख सकते हैं। अब देखिए, अगर मैं इसको कह रहा हूँ कि 1 मिनट का है तो बेशक स्कैल्पिंग के लिए होगा, और हमारा जो बैंक निफ्टी में अगर हम काम कर रहे हैं तो ये, और मैं सिर्फ बैंक निफ्टी के बारे में बता रहा हूँ, हमारा टारगेट होगा सिर्फ 100 पॉइंट का, बैंक निफ्टी का 100 पॉइंट। उसके बाद आप इससे एग्जिट हो जाइए। हाँ, अगर आपको लगता है कि आप उससे भी बहुत ज़्यादा आप कुछ करना चाहते हैं तो आप 100 पॉइंट के एग्जिट होने के बाद फिर आप दोबारा एक ट्रेड ले सकते हैं, अगर आपको ऐस-, ऐसा लगता है। लेकिन मेरे हिसाब से वो थोड़ा रिस्की हो जाता है। बेहतर होगा कि आप शुरुआत में 100-100 पॉइंट करके ही अपना एक, अ, मुकम्मल एक ट्रेडिंग सेटअप कर ले, कंप्लीट एक ट्रेडिंग सेटअप पहले कर ले, ताकि आप चीज़ों को बेहतर तरीके से समझ सके। समय के साथ-साथ आप और भी चीज़ें समझ जाएंगे। अब बात ये तो होगी प्रॉफिट की बात, अभी एक बार लॉस की बात कर लेते हैं कि लॉस इसमें आप में आपको हो सकता है। तो बेहतर है कि आप चीज़ों को समझ, देखिए कोई अगर ये आके कहता है ना कि मैं एक ऐसी स्ट्रेटजी बताऊंगा जिसमें लॉस है ही नहीं, 100% प्रॉफिट, तो मेरे ख्याल से वो सही नहीं बोल रहा है। ट्रेडिंग में ऐसा कोई स्ट्रेटजी नहीं है जिसमें कभी भी आपको लॉस नहीं होगा। हाँ, रेशियो में फ़र्क आएगा। जैसा मैंने आपसे ये पहले ही कहा है कि 10 बार में 8 बार आपको उसमें फ़ायदा हो जाएगा, तो 2 बार तो आपको नुकसान होगा, वो 2 बार नुकसान आपको झेलना भी पड़ेगा। पर इसका मतलब ये नहीं कि आप वो 2 बार नुकसान के चक्कर में आप ये सोचे कि अरे ये तो स्ट्रेटजी बेकार है। आइए सीधा मैं स्ट्रेटजी पे लेके चलता हूँ। तो हमें इसको कैसे करना है, शुरुआत का जो 1 मिनट है उसको हमको जाने देना है।
मार्केट कब शुरू होता है? नौ पंद्रह को। मैं आपको बहुत सारा, मैं अभी आपको एक एक करके सेटअप दिखाऊंगा, बैक टेस्ट भी करवाऊंगा ताकि आपको चीज़ें समझ में आए। नौ पंद्रह को मार्केट शुरू होता है, ठीक है। हमें नौ पंद्रह से लेकर नौ सोलह तक हमें मार्केट को जाने देना है और उसके बाद उसके बाद हमें नौ सोलह से नौ सत्रह तक का जो तीस सेकंड होता है उसको हमको जाने देना है, क्योंकि ये तीस सेकंड में हमको बहुत सारी चीज़ें पता चल जाएगा कि तीस सेकंड के अंदर मार्केट जाता कहाँ है। फॉर एग्जाम्पल, आप अगर कल का देखेंगे, चौदह तारीख का ट्रेडिंग देखेंगे तो पहला कैंडल रेड बना, अगला कैंडल का क्लोज कहाँ हो रहा है? पिछले कैंडल के नीचे। आप समझ रहे हैं, पहले पिछले कैंडल के नीचे क्लोज हो रहा है। और ये तीस सेकंड बाद क्यों, मतलब नौ बज के सोलह सेकंड और सोलह मिनट और तीस सेकंड, इस जगह पे अगर आप पहुंचेंगे तो आप लगभग कुछ इस कैंडल के इस जगह पे कहीं होंगे। मतलब ये पिछले कैंडल से लगभग एक और नीचे क्लोज होने वाला है, ये आपको पता चल जाता है। तो यहाँ पे आप फिर पुट का गेम लेके चल सकते हैं। और फिर क्या हुआ, देखिए मार्केट यहाँ से कितना शानदार तरीके से फिर मार्केट नीचे आया। लगभग मार्केट यहाँ पे 920 के पास था, उनचास हज़ार नौ सौ बीस, और मार्केट एकदम धीरे धीरे धराशायी होकर 730 तक भी आ गया था और भी नीचे गया होगा। लेकिन मैंने आपसे पहले कहा कि हमारा जो ट्रेडिंग सिस्टम होगा उसमें हम सिर्फ 100 पॉइंट का ही यहाँ पे रखेंगे। और जैसे आप यहाँ पे अगर ट्रेड ले लेते हैं तो जैसे मार्केट यहाँ पे 820 तक आता है आपको मिल जाता है। हाँ, आप यहाँ पे ट्रेल ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन वो ट्रेलिंग वगैरह वो सारी बातें तो चलती रहेगी। मेरे ख्याल से आप थोड़ा सा शुरू शुरुआत में आप सिर्फ प्रॉफिट बुक करने की तरफ पहले थोड़ा ध्यान दीजिए, फिर धीरे धीरे ट्रेलिंग भी सीखेंगे। कई बार होता है लालच के चक्कर में मिला हुआ पैसा भी चला जाता है, तो पहले थोड़ा सा प्रॉफिट बुक करना सीखिए। समय के साथ साथ आपको ठहरना भी आ जाएगा। शुरुआत में ठहरना नहीं आता है, शुरुआत में हमें बहुत मुश्किल होती है प्रॉफिट पे ठहरना। तो पहले प्रॉफिट पे पहले तो बुक करना सीखिए, बाद में धीरे धीरे ठहरना भी आ जाएगा। ये हो गया एक दिन की बात। चलिए अब हम बात करते हैं तेरह तारीख की। आइए तेरह तारीख को क्या हुआ था वो भी एक बार देख लेते हैं। ये आ गए हम तेरह तारीख के कैंडल्स पे। अब देखिए तेरह तारीख को क्या हुआ। तेरह तारीख को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये वाला कैंडल यहाँ पे क्लोज हुआ है, लगभग साठ के आसपास, पचास हज़ार साठ के आसपास क्लोज हुआ है। और अगला कैंडल अगर देखेंगे आप, जो नौ बज के सोलह मिनट पे बनना शुरू हुआ और जो बंद होने गया था वो पिछले कैंडल के क्लोज के ऊपर है। तो यहाँ पे जब ऊपर है इसका मतलब क्या है कि मार्केट नीचे नहीं जा रहा है, मार्केट ऊपर की दिशा में जा रहा है।
पहले कैंडल के ऊपर की दिशा में जा रहा है। तो यहाँ पे आप बिल्कुल भी यहाँ पे आप पुट लेके काम नहीं कर सकते, यहाँ पे आपको कॉल ही लेना पड़ेगा। तो जैसे आप यहाँ पे कॉल ले लेंगे, आप ध्यान से देखिए, पहले कैंडल के बाद जो कैंडल क्लोज हो रहा है, सेकंड वाला कैंडल कहाँ पे क्लोज हो रहा है, वो पिछले कैंडल के क्लोज के ऊपर क्लोज हो रहा है। मतलब मार्केट यहाँ पे स्ट्रॉन्ग तरीके से बुलिश है। तो यहाँ पे आप बेशक यहाँ पे आप ले सकते हैं, क्या कॉल ले सकते हैं। जो आपका टारगेट क्या है, आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि आपको यहाँ पे टारगेट रखना है 100 पॉइंट का, लेकिन ज़रूरी नहीं आपको 100 पॉइंट हर बार मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ पे कॉल ले लिया और मार्केट यहाँ पे चला गया आपके 100 पॉइंट के ऊपर तक, बस यहाँ पे आपका 100 पॉइंट नहीं मिला, मार्केट फिर धीरे धीरे करके नीचे आया। अब ऐसे समय पे हमें क्या करना है, ऐसे समय पे हमें इस जगह को हमेशा मार्क करके रखना है हमारे पहले कैंडल को, कि मार्केट अगर हमारे दिशा से नहीं जा रहा फिर विपरीत दिशा में जा रहा, और जैसे फिर से जहां से हमने ट्रेड लिया था मार्केट अगर वहां पे पहुंच गया, हमें यहाँ से एग्जिट कर देना है। मतलब ये होगा कि आपका यहाँ पे नुकसान नहीं होना चाहिए। भले आप, आपने तो 100 पॉइंट का आपने प्रॉफिट लेके रखा था, तो मार्केट 100 पॉइंट तक पहुंचा ही नहीं है, उससे पहले मार्केट रिवर्स कर गया। तो यहाँ पे जैसे जैसे आप अब देख रहे हैं कि मार्केट आपके चुने हुए दिशा के विपरीत दिशा में जा रहा है, तो जैसे आपके आपने जहाँ पे ट्रेड लिया था, इस जगह पे ट्रेड लिया था, मार्केट दोबारा उसी जगह पे पहुंचा, उसके नीचे जाने लगा, तुरंत 50 पॉइंट नीचे आ गया, आप वहां से अपने पोजीशन को काट दीजिए। तो इस तरीके से करके आप धीरे-धीरे आपके लॉस को भी आप बहुत अच्छे से पहचान पाएंगे कि आपके दिशा में आज मार्केट नहीं गया है। चलिए एक दो दिन और देख लेते हैं। देखिए बैक टेस्ट से हमें बहुत फ़ायदा मिलता है। सबसे पहला फ़ायदा मिलता है कि हम ट्रेडिंग में हम बहुत अच्छा आगे बढ़ते हैं। देखिए इसको देखिए, 12 तारीख को, 12 तारीख को भी ऐसे ही हुआ है। आप देखेंगे तो यहाँ से आप पुट लेते तो मार्केट नीचे आया जरूर था, लेकिन यहाँ से मार्केट फिर बुलिश हो गया। फिर आपको यहाँ पे क्या करना है, आपके इस यहाँ पे आप जो लाइन खींच के रखेंगे, मार्केट जैसे आपके पॉइंट के आपके ट्रेड जहाँ से आपने लिया जिस पॉइंट से, वहाँ से जब विपरीत उल्टी दिशा में बहने लगेगा, आप वहाँ से ट्रेड को एग्जिट कर दीजिए। चलिए और आगे बढ़ते हैं। 12 तारीख भी हमारा फेल हो गया, 2 दिन फेल हो गया। अब चलिए मैं और आपको दिखाता हूँ। और ट्रेडिंग में फेल होने के लिए तैयार रहना पड़ता है। जो लोग फेल होने से डरते, मुझे नहीं लगता वो लोग मार्केट में ज़्यादा दिन टिकते हैं। आइए इस, इस, इसको देखिए ज़रा। पहला कैंडल मार्केट क्लोज किया नीचे, रेड कैंडल। अगला कैंडल ऊपर, यहाँ पे आपका क्या बनता है, कॉल लेना बनता है। आपने यहाँ पे लकीर खींच दिया और मैंने आपसे क्या कहा कि 50 पॉइंट आपको वेट करना है। मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, पर आपने यहाँ पे एग्जिट नहीं किया। क्यों एग्जिट नहीं किया? क्योंकि मैंने आपको पहले बोल के रखा कि 50 पॉइंट आपको वेट करना है। तो मार्केट 50 पॉइंट नीचे नहीं गया, यहीं से फिर मार्केट दोबारा रिवर्स हो गया। देखिए जब रिवर्स हो गया तो क्या मिला आपको, आपका टारगेट आपको मिल गया।
अगर आपको ट्रेल करना आता तो और बड़ा पैसा मिलेगा इसमें। खैर, जो मैंने पहले कहा तो ट्रेलिंग के पीछे आप शुरुआत में नहीं जा सकते, क्योंकि पहले प्रॉफिट को पहले बुक करना बड़ा ज़रूरी होता है। तो पहले इसके बाद जो दिन दो दिन नुकसान हो तो वो आपका फिर रिकवर भी हो जाता है। तो कुल मिला के चलिए बारह तारीख का हो गया, तो कुल मिला के मैं आपसे बस यही कहना चाहता हूँ कि मार्केट में आप जब आते हैं तो किसी एक स्ट्रेटजी को लेके जब आप बैठेंगे, आप मान के चलिए कि आपका तो फिर बेड़ा पार लग जाएगा, आप बहुत ज़्यादा पैसे कमाने की तरफ चले जाएंगे। लेकिन ये तब होगा जब आप एक स्ट्रेटजी को पकड़े रखेंगे और वो काम करता है। और देखते चलिए, ये तो ग्यारह तारीख की बात हुई, दस तारीख को भी देख लेते हैं भाई, दस तारीख को क्या हुआ था। ये देखिए दस तारीख भी क्या शानदार कैंडल बना था। पहला कैंडल ये तो बिल्कुल तहलका मचा दिया था कैंडल ने। देखिए ये पहला कैंडल ग्रीन में क्लोज हुआ, अगला कैंडल वो भी ग्रीन में ऊपर जाके क्लोज हुआ, मतलब यहाँ पे हमारा कॉल बनता है। अगर आप यहाँ से ट्रेड ले लेते हैं पचास हज़ार सत्तर से, तो मार्केट लगभग दो सौ पचास तक गया था। हमको सौ पॉइंट ही चाहिए, मतलब एक सौ पचास तक मार्केट जैसे गया आप यहाँ से एग्जिट कर सकते हैं, आपका प्रॉफिट हो गया। बस इतना ही करना है, इतना ही करना है। चलिए सात तारीख को देखते हैं, अभी दस तारीख का हो गया, सात तारीख को देखते हैं। आपको याद है ना हम कितने नुकसान कर रहे थे? ये देखिए सात तारीख का पहला कैंडल, ये पहला कैंडल। अब देखिए पहला कैंडल में नीचे क्लोज हुआ, अगला कैंडल में नीचे क्लोज हुआ, आपने यहाँ पे पुट ले लिया, मार्केट यहाँ तक आया, उसके बाद रिवर्स कर गया, यहाँ पे आपका पैसा नहीं बन रहा है। हाँ, एक बात ज़रूर है कि यहाँ पे आपका अगर पैसा नहीं बन रहा है तो अगले दिन बन जाएगा, कोई बात नहीं। तो इस तरीके से आपको, क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि ये स्ट्रेटेजी बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आपको रोज़ पैसा देगा, पर एक बात है, जब आप इसको रोज़ ट्राई करते रहेंगे और जब ट्रेल करना शुरू करेंगे, आपका पैसा बनने, बनना शुरू होगा। कैसे? जब आप ट्रेल करते जाते हैं तो कभी-कभार आपको 500-600 पॉइंट भी मिल जाता है। तो उस समय अगर आप ट्रेल करते हुए अपने प्रॉफिट को निकालते जाते, निकालते जाते, निकालते जाते हैं, तो जिस दिन अगले दिन नुकसान होने को रहेगा तो उसमें से आप इस्तेमाल कर सकते हैं। मान लीजिए आज आपको 100, 200, 300 पॉइंट आपने कवर कर लिया है, तो अगले दिन अगर किसी दिन नुकसान भी होता है तो वहां से आप 100 पॉइंट दे सकते हैं। तो कुल मिला के फायदा आपका ही रहता है पूरे हफ्ते का या पूरे महीने का। तो ये कब आएगा? जब आप ट्रेल करना सीखेंगे। अगर आप फिलहाल शुरुआत में आप ट्रेल नहीं कर पाएंगे, शुरुआत में आप ज़्यादा जोश में रहेंगे, पर स्ट्रिक्टली एसएल को फॉलो करना है। आप ट्रेल करना सीख जाएंगे, पर एसएल को ज़्यादा ज़रूरी है एसएल को फॉलो करना, क्योंकि लोग वहीं पे मार खाते हैं। लोग सोचते हैं नुकसान हो रहा थोड़ी देर वेट करके देखते, नहीं, वेट नहीं करना है। भले आप एक दिन बाद आप ट्रेड करिए वो चलेगा, पर वेट मत करिए, क्योंकि एसएल का पैसा कभी भी आपको बड़ा आदमी नहीं बना सकता। वीडियो अगर अच्छा लगे आपको तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।